हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ class 9 mathematics के most important questions और ये चैप्टर है आपका surface area and volume. आपके पीरियोडिक टेस्ट होने वाले हैं, मोस्टली बच्चों के कल और आने वाले इस वीक में पीरियोडिक टेस्ट होने वाले हैं। सो उससे रिलेटेड मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन करवाने वाली हूँ। बट सबसे पहले आपका एक छोटा सा टेस्ट होगा, आपको मैं 10 क्वेश्चन दूंगी और इन 10 क्वेश्चन को आपको खुद से सॉल्व करना है। कुछ घंटों बाद मैं इसका सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड करूंगी, ठीक है। तो हमारे चैनल से जुड़े रहें। उसके अलावा दिए गए सभी क्वेश्चंस को सबसे पहले आपको ट्राई करना है कि आप खुद से सॉल्व करें, ईमानदारी से सॉल्व करें और आपको कहीं से चीटिंग नहीं करनी है। जब आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे then मैं आपको जब सॉल्यूशन दूंगी तो रीचेक करना है कि आपने सही सॉल्यूशन किए हैं, क्या सही स्टेप्स फॉलो किए हैं, और उसके बाद आपको पता चलेगा कि आपने कितनी अच्छी प्रैक्टिस की है। सो स्टार्ट करते हैं कि हमारे पास आज कौन से 10 क्वेश्चंस हैं और ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं। इसके अलावा मैं आपको और भी क्वेश्चंस करवाऊंगी, आपको ये प्रैक्टिस के लिए दिए जा रहे हैं क्वेश्चन। सबसे पहले आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया, how much ice cream can be put into a cone with base radius 3.5 centimetre and height 12 centimetre. Okay, so how much ice cream can be put into a cone, कितनी आइसक्रीम कोन में हम पुट करेंगे अगर रेडियस और हाइट आपको दी गई है, ठीक है, सेंटीमीटर में। देन क्वेश्चन सेकंड है the total surface area of cube is. Total surface area दिया गया है क्यूब का और आपको लेंथ फाइंड करनी है, find the length of its edge. Okay, so आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, उसके अलावा आप इजीली इसे फाइंड कर सकते हैं। देन क्वेश्चन थर्ड है, if a wooden box of dimensions 8 metre multiply 7 metre multiply 6 meter is to carry boxes of dimensions 8 centimeter multiply 7 centimeter multiply 6 centimeter, then find the maximum number of boxes that can be carried in the wooden box. Okay, so आपको बताना है यहाँ पे कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ बॉक्सेस होंगे। Okay, after this question number fourth है आपका, two cubes of edge 6 centimeter are joined to form a cuboid, find the total surface area of the cuboid. So यहाँ पे आपको दो क्यूब्स जिनका एज दिया गया है ज्वाइन किए गए हैं तो क्यूबॉइड, ठीक है, और उसके अलावा टोटल surface area बताना है। मैं छोटे छोटे हिंट दे रही हूँ आपको। देन क्वेश्चन फिफ्थ है, calculate the edge of the cube if its volume is 1331 centimetre cube. Okay, so आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। देन क्वेश्चन सिक्स्थ है, if in a cylinder radius is doubled and height is halved then find its curved surface area. ये क्वेश्चन आपने वर्कशीट में भी किया है जो मैं अभी बता रही हूँ आपको, ठीक है। सो बहुत ध्यान से करेंगे और ये आपको मिल, मिल सकता है आपके टेस्ट में भी या एग्जाम में भी। ओके, देन उसके बाद क्वेश्चन सेवन्थ है, the radii of two cylinders of the same height are in the ratio four is to five, then find the ratio of their volumes. Okay, then आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eighth, find the area of the sheet required to make close cylindrical vessel of height 1 metre and diameter 140 centimetre. So यहाँ पे आपको क्या करना है, find the area of the sheet required, कितनी शीट रिक्वायर्ड है उसका एरिया फाइंड करना है। देन क्वेश्चन नाइन्थ है, find the volume of cone of radius R by two and height two H. Okay, so यहाँ पे आपको वॉल्यूम फाइंड करनी है। देन टेंथ क्वेश्चन है, how many balls each of radius 2 centimetre can be made form from a solid sphere of lead of radius 8 centimetre. Okay, so how many balls आपको बताना है, रेडियस आपको दिया गया है, सॉलिड स्फीयर है, उसके अलावा यहाँ पे रेडियस आप देख सकते हैं 8 सेंटीमीटर। सो आपको ये सभी क्वेश्चन खुद से सॉल्व करने हैं। आप लोग स्क्रीनशॉट लेके इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, अपनी किसी भी रफ कॉपी रजिस्टर में सॉल्व करें, और जब मैं आपको सॉल्यूशन करवाऊंगी तो आपको रीचेक करना है। ओके, ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है। किसी भी टेस्ट में जाने से पहले कुछ क्वेश्चंस की जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो उस टेस्ट के लिए आप प्रिपेयर हो जाते हैं। तो इसीलिए पहले सॉल्यूशन के साथ अगर आप क्वेश्चन करेंगे तो शायद आपको अच्छे से ना समझ आए, मगर दिए गए क्वेश्चंस को अगर खुद से सॉल्व करेंगे और उसके बाद जब रीचेक करेंगे और मैं क्वेश्चन करवाऊंगी आंसर्स के साथ, तो आपको अच्छे से समझ भी आएंगे और वो लॉन्ग लास्टिंग रहेंगे, आपके माइंड में वो बैठ जाएंगे। ठीक है, आपको समझ आ जाएंगे। सो, देखते हैं कितने बच्चे सही सॉल्यूशन करते हैं। आप कमेंट करके भी बता सकते हैं अपने सॉल्यूशन।